Good morning students. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Guru Nanak Dev University Amritsar entrance exam for session 2024-2025 के बारे में। तो इस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। चलो शुरू करते हैं। Guru Nanak Dev University Amritsar में न्यू एडमिशन सेशन 2024-2025 मई मंथ में ओपन होंगी और मई फर्स्ट वीक से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगी। और Guru Nanak Dev University Amritsar के Entrance Exam जून जुलाई मंथ में होंगे और Entrance Exam के कुछ दिनों बाद ही काउंसलिंग भी हो जाएगी। Entrance Exam अलग अलग डिपार्टमेंट्स का अलग अलग डेट एंड टाइम पर होगा और सेम काउंसलिंग भी अलग अलग डेट एंड टाइम पर होगी। मई फर्स्ट वीक तक GNDU university का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा और उसमें आपको सारा कुछ डिटेल में बताया गया होगा कि रजिस्ट्रेशन की स्टार्टिंग डेट क्या है, एंडिंग डेट क्या है, Entrance Exam का डेट एंड टाइम और काउंसलिंग का डेट एंड टाइम, और साथ में आपको Entrance Exam का Syllabus भी मिल जाएगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद आपके पास मिनिमम 1 मंथ तक का टाइम होगा अपने Entrance Exam की तैयारी करने में। और Entrance Exam इतना भी ज़्यादा हार्ड नहीं होता, पर फिर भी आपको बहुत अच्छे मार्क्स लेकर मेरिट लिस्ट में आना पड़ता है। ज़्यादातर कोर्सेज़ में एडमिशन के लिए Entrance Exam होता है और कुछ कोर्सेज़ में एडमिशन +2 के मार्क्स की मेरिट पर होती हैं और कुछ कोर्सेज़ में JEE mains. तो Entrance Exam की मेरिट लिस्ट कैसे बनती है? फॉर एग्जांपल मान लो कोई भी एक कोर्स है, उसमें टोटल सीट्स हैं 100 और रजिस्ट्रेशन करवाई है 1000 स्टूडेंट्स ने, और वो 1000 स्टूडेंट्स Entrance Exam देने आएंगे और फिर उनमें से जिन स्टूडेंट्स के सबसे ज़्यादा मार्क्स होते हैं उनका नाम मेरिट लिस्ट में आ जाता है। तो 1000 में से 100 का नाम मेरिट लिस्ट में आ जाएगा और 20-30 का नाम वेटिंग लिस्ट में। उसके बाद 100 मेरिट लिस्ट वालों को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी और उसके बाद 2 दिनों के अंदर अंदर आपको फ़ीस डिपॉजिट करवानी पड़ेगी। और जो 100 स्टूडेंट्स मेरिट में आते हैं उनमें से कुछ स्टूडेंट्स ने 2-3 कोर्सेज़ में एडमिशन के लिए अप्लाई किया होता है और 2-3 Entrance Exam दिए होते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स में। तो कुछ मेरिट लिस्ट वाले काउंसलिंग के लिए जाते ही नहीं हैं और कुछ स्टूडेंट्स का कोई और रीज़न होता है। और फिर बारी आती है वेटिंग लिस्ट वाले 20-30 स्टूडेंट्स की। तो जितने स्टूडेंट्स काउंसलिंग में नहीं आए होंगे उतने वेटिंग लिस्ट वाले स्टूडेंट्स को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा और टोटल जितनी सीट्स हैं उतनी पूरी की जाएंगी। तो इसी तरह Entrance Exam में सिलेक्शन होती है और आप सब 2 या 3 कोर्सेज़ में एक साथ रजिस्ट्रेशन करवा सकते हो और Entrance Exam के रिज़ल्ट के बाद चूज़ कर सकते हो कि किस कोर्स में आपने एडमिशन लेनी है। तो आप सब वेट करो, मई फर्स्ट वीक में ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसके बाद रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगी। GNDU से रिलेटेड सारी अपडेट्स आपको इसी चैनल पे मिलेंगी, तो ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। तब तक इस वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सभी फ्रेंड्स के साथ, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना। Thank you.